दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पे। और दोस्तों आज हम करने वाले हैं इंस्टॉल एसी, यानी नया एसी लगाने वाले हैं। देख सकते हो ये सुपर जनरल का split ac है और अभी हम इसको खोलने वाले हैं, अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। और यहाँ पे देख सकते हो ये जो split ac है और दो टन का एसी है और अभी हम इसको निकालेंगे और लगाएंगे और कैसे लगाते हैं पूरा आपको बताएंगे। तो देख सकते हो ये है इसका छोटा सा रिमोट। तो दोस्तों देख सकते हो ये इसका रिमोट है और अभी हम इसको खोलेंगे और इसको निकालेंगे और इसके अंदर क्या-क्या है वो सब आप दिखाएंगे आपको। तो ये देखिए यहाँ पे इसका एक कैटलॉग जो कि इसके अंदर पूरी वायरिंग और कैसे कैसे क्या क्या है, फ्लेयर नट भी है इसके साथ में। और यहाँ पे इसका वायर है, देख सकते हो ये आउटडोर से इंडोर का कनेक्शन के लिए है। और ये हमने अभी इंडोर को पूरा बाहर निकाल दिया है और अभी हम इसके नि-, नि-, निकालेंगे प्लेट, जो पीछे का प्लेट होता है जो लगाया जाता है मशीन जिसके ऊपर रुकती है, उसको निक-, लगाते कैसे हैं वो पूरा दिखाएंगे आपको। तो देख सकते हो यहाँ पे एक बीच में छोटा सा स्क्रू लगा हुआ है और ये देख सकते हो लॉक में लगा हुआ है। तो पहले हम यहाँ पे स्क्रू जो नीचे लगा हुआ है वो खोल लेंगे। और यहाँ पे अभी हमने इसको खोल दिया है और इसको सेंटर में निकालते कैसे हैं, इसका सेंटर कैसे लेते हैं वो आपको बताएंगे। तो देखिए फ्रेंड, पहले आपको क्या करना है, मशीन से मशीन पूरा मेजरिंग कर लेना है। देख सकते हो यहाँ से कि ये मशीन जो है हमारा कितने इंच का है। तो जैसे कि हमने यहाँ पे मशीन टू मशीन मेजरिंग किया तो ये हमारा हंड्रेड यानी एक मीटर का मशीन है, एक मीटर से थोड़ा सा सेंटी ज़्यादा है। तो अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, फिफ्टी फाइव को सेंटर रखेंगे। तो फिर को क्या करना है, प्लेट पे मार्किंग कर लेना और जो लॉक होता है ना उसको सेंटर में रखना है। और ये हमारा आउटडोर देख सकते हो, आउटडोर में पूरा हमने निकाल दिया है, कितना बेहतरीन आउटडोर है और कूलिंग भी बहुत अच्छा है इसका। तो बात करते हैं इसको लगाते कैसे हैं, क्या-क्या वायरिंग है पूरा आपको बताएंगे। देख सकते हो यहाँ पे पूरा डिटेल्स दे रखा है, ये मशीन कितने टन का है, क्या-क्या है पूरा इसके अंदर है। और यहाँ पे जो पाइप है इसका फाइव एट और क्वार्टर है। ये दो टन का मशीन है लेकिन इसके अंदर फाइव एट क्वार्टर का है। तो जैसे कि हमने यहाँ पे प्लेट को लगा दिया है दोस्तों, आपको बताया भी था हमने, हमने इसको मार्किंग किया था सेंटर में और यहाँ पे सेंटरिंग का मार्किंग करके और अभी हम यहाँ पे पाइप का होल मार्किंग कर रहे हैं, देख सकते हो। तो पाइप हमने यहाँ पे दोनों साइड में निकाला है क्योंकि हमारे पास उस हिसाब से जगह है कि यहाँ पे हमको एक साइड में ड्रेन निकालना है और एक साइड में हमको कॉपर पाइप निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, कैसे लगाएंगे पूरा आपको बताएंगे, तो देखिए वीडियो। तो देखिए फ्रेंड, हमने हम यहाँ पे ड्रेन पाइप भी लगा दिया है, कॉपर पाइप को भी लगा दिया है। और अभी हम यहाँ पे आप दिखाएंगे आपको कि जो पाइप का साइज होता है वो कैसे निकाला जाता है और मशीन को कैसे मेजरिंग करें कि जो हमारा फ्लेयर नट है वो प्रॉपर बैठे। तो यहाँ पे अभी हमने जो कॉपर पाइप है उसको निकाल दिया है, लगा दिया है और यहाँ पे अभी हमने मशीन को लगा दिया है। और अभी हम यहाँ पे देखिए खोलते हैं इसको। तो आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, जब आप इसको खोलेंगे ना तो इसमें एयर होना चाहिए। तो यहाँ आप देख सकते हो, सुन सकते हो, यहाँ पे एयर है यानी हवा है, यानी नाइट्रोजन है। इसका मतलब जो हमारी मशीन है बिल्कुल सही है। और दोनों फ्लेयर को अभी हमने खोल दिया, जो कैप है सेफ्टी कवर इसको हमने निकाल दिया है। और यहाँ पे अभी हम।
मार्किंग कर लेंगे अपने कॉपर पाइप पे तो आपको एक पेंसिल या मार्कर रखना चाहिए। और ये जो लॉक है ना, इसको आपको सेंटर में रखना है। देखिए इस तरह से आपको सेंटर में रख के ही फ्लेयर नट का मार्किंग करना है, नहीं तो आपका जो मशीन का लॉक है वो प्रॉपर बैठेगा नहीं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे मैंने जो है लॉक को सेंटर में रखा और यहाँ पे फ्लेयर नट का देख सकते हो और यहाँ से मार्किंग कर लेंगे पाइप पे, कॉपर पाइप पे देख सकते हो यहाँ से आसानी से। तो इस तरह से आप भी अगर करते हो तो आपका जो काम है बेहतरीन होगा और आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से आप लगा सकते हो। तो फाइनली हमने यहाँ पे मार्किंग कर लिया है और फ्लेयर नट भी देख सकते हो, पाइप भी काट के फ्लेयर नट इसके अंदर लगा दिया है। और अब हम इसका फ्लेयरिंग करेंगे और इसको अच्छे से फ्लेयरिंग करेंगे। वो फ्लेयरिंग कैसे करते हैं वो भी आपको दिखाएंगे। तो देखिए हमने फाइनली इसका फ्लेयरिंग कर दिया है। और फ्लेयरिंग कैसे करते हैं आपको नहीं पता है तो ऊपर वीडियो का लिंक दे रखा हूँ, जाके देख सकते हो फ्लेयरिंग कैसे करते हैं कॉपर पाइप में। वीडियो बहुत बड़ा हो जाता था, इसके लिए हमने फ्लेयरिंग को पहले ही कर लिया। देख सकते हो यहाँ पे हमने फ्लेयरिंग कर दिया है। ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, ज़्यादा छोटा भी नहीं करना है। फ्लेयरिंग आपको मीडियम में रखना है ताकि आपका जो फ्लेयर नट है वो प्रॉपर अच्छे से फिक्स हो जाए। तो फाइनली हमने यहाँ पे टेफलॉन लगा के देख सकते हो फ्लेयर नट को अपने फिक्स कर लिया है। क्योंकि फ्रेंड अगर आप मार्किंग अच्छे से करोगे तो आपका जो फ्लेयर नट है वो प्रॉपर अच्छे से बैठेगा और कोई दिक्कत नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारा फाइनली फ्लेयर नट जो है वो अच्छे से बैठ गया, टाइट भी हो गया और मशीन का भी हमने पूरा कनेक्शन भी नीचे रेडी कर दिया है। और अब आते हैं वायरिंग के बारे में। तो वायरिंग कैसे करनी है वो भी आपको बताएंगे। तो फाइनली हमने जो लॉक है देख सकते हो यहाँ पे हमारा लॉक बिल्कुल सेंटर में बैठा है और दूसरा लॉक भी बिल्कुल सेंटर में बैठा है। तो इसी तरह से आपको भी करना है फ्रेंड। क्या होता है आपकी जो मेन चीज़ होता है मनी मशीन इंस्टॉलेशन में आपकी जो मार्किंग होती है वही आपका मेन इंपॉर्टेंट होता है। तो अभी हम इसका कनेक्शन करने वाले हैं इंडोर टू आउटडोर। तो फाइनली हमने यहाँ पे इंडोर का कनेक्शन कर दिया, देख सकते हो ब्लैक नंबर एक नंबर में, न्यूट्रल हमारा ब्लू एक दो नंबर में, और ये जो हमारा फेस है वो रेड ब्राउन में एल में है, और जो येलो ग्रीन है वो हमारा बॉडी अर्थ का है। यानी हमारा चार कनेक्शन यहाँ पे चार वायर का, यानी फोर कोर वायर है, तभी आपका कम्युनिकेशन जो है वो कंप्लीट होगा। क्योंकि जो हमारा पावर है वो आउटडोर से आ रहा है। तभी हम आउटडोर पे चलते हैं, आपको दिखाते हैं। तो फाइनली हम आउटडोर पे आ गए हैं और यहाँ पे हमने गेज सर्विस वाल में लगा दिया, यानी वैक्यूम में लगा दिया। देख सकते हैं आउटडोर की जो वायरिंग है वो कैसी है। तो यहाँ पे एक नंबर में हमारा जो सेम सेम लगाए हैं, न्यूट्रल भी सेम लगाया है, फेस भी सेम लगाया है और जो बॉडी अर्थ है वो भी सेम लगाया है। और यहाँ पे जो हमारा फेस है देख सकते हो, फेस न्यूट्रल और बॉडी अर्थ ये हमारा राइट साइड में देख सकते हो कॉर्नर में है। और इस तरह से हमारी जो वायरिंग है पूरी कंप्लीट हो गई है। तो कम्युनिकेशन का होता है क्या फ्रेंड, जो आप इंडोर पे करोगे वही आपको आउटडोर पे भी करना है, फेस न्यूट्रल आपको देख के करना है, इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो फाइनली हमारा मशीन अभी रनिंग कर रहा है और रिटर्न भी बहुत बेहतरीन है, झकास है। और ये जो मशीन है फोर वन जीरो ए है और बेहतरीन कूलिंग है फ्रेंड, देख सकते हो यहाँ पे। और जो एयर है अभी गर्म आने लग गया है, यानी हमारा मशीन अभी कंप्लीट हो गया है। तो देख सकते हो फ्रेंड हमारा जो मशीन है वो बिल्कुल रनिंग कर रहा है। अगर आपको इंस्टॉलेशन का वीडियो पूरा देखना है एक एक चीज़ का तो मैंने ऊपर लिंक दे रखा है, नीचे भी लिंक दे रखा है। उसके अंदर पूरा डिटेल्स में मैंने हर एक चीज़ को बहुत बारीकी से बताया है, तो जाके आप देख सकते हो। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल पर नए आए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।